नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आदेश पुरी। खबर आ रही है पश्चिम चंपारण से। पश्चिम चंपारण के बगहा इलाके में सहोदरा थाने क्षेत्र में खेत की रखवाली कर रहे दंपति पर बाघिन ने हमला कर दिया और ऐसे में दोनों व्यक्तियों की मौत हो जाती है। आपको बता दें कि परसौनी गांव है, जहां पर सरेह में पति पत्नी जो है अपनी खेत की रखवाली कर रहे थे और ऐसे में बाघिन जो है वो आती है और सबसे पहले पत्नी पर हमला करती है और बचाने के क्रम में पति पर भी हमला कर देती है। इस सारे मामले में दो लोगों की मृत्यु होती है और एक लोग घायल होते हैं। आपको बता दें कि वाल्मीकि नगर Tiger रिजर्व से सटे पश्चिमी चंपारण के गौनाहा प्रखंड में आदमखोर बाघिन ने आतंक मचा रखा है। दहशत ऐसी है कि लोग घर से निकलने से भी डर रहे हैं। शुक्रवार रात 10 बजे परसौनी गांव के पास बाघिन ने खेत की रखवाली कर रहे तीन लोगों पर हमला कर दिया। इसमें पति पत्नी की मौत हो गई, जबकि तीसरा अस्पताल में जिंदगी और मौत से जूझ रहा है। मृतकों की पहचान परसौनी गांव निवासी अकलू महतो और उनकी पत्नी रेखा देवी के रूप में हुई है। लोगों का कहना है कि बाघिन ने इससे पहले हरकटवा गांव में 9 फरवरी को बकरी चरा रही छत्रपति देवी को मार डाला था। आपको बताते चलें कि घायल सोखा माझी ने बताया कि हम लोग खेत की रखवाली कर रहे थे और रेखा देवी खेत में ही बनी झोपड़ी में सो रही थी। इस दौरान बाघिन ने ही हमला कर दिया और रेखा देवी की आवाज़ सुनकर वहां पहुंचा तो बाघ डराने की कोशिश की। इसके बाद बाघ ने मुझे घायल कर दिया। फिर झोपड़ी में ही रेखा देवी की आवाज़ सुनकर उस पर हमला बोल दिया। पत्नी को बचाने पहुंचे अकलू महतो पर भी बाघ ने हमला कर दिया। तो आपको बता दें कि बाघिन को पकड़ के पटना जू में भेजने की तैयारी चल रही है, क्योंकि ये आदमखोर हो गई है। और दो तीन दिन पहले मेरी बात जो है गौनाहा थाना प्रभारी से भी हुई है। उन्होंने बताया कि तीन रोज पहले उसी बाघिन ने एक लड़की को भी शिकार बनाने की कोशिश की थी, हालांकि वो बच गई, लेकिन कल दो लोग दंपत्ति जो थे वो नहीं बच पाए। आपको बता दें कि वाल्मीकि नगर जो jungle क्षेत्र है उसके बीच में ढाई तीन लाख की आबादी रहती है, जिसमें मशहूर जो थारू जनजाति है वो निवास करती है और ऐसे में उन लोगों का सामना जो है बाघों से और जंगली जानवरों से होते रहता है और ऐसे में भिड़ंत भी हो जाती है, क्योंकि लगातार जो है jungle जो है Bihar में सिमटते जा रहे हैं और लोगों की जो गतिविधियां हैं वो जंगलों में बढ़ती जा रही है। इस कारण मुठभेड़ होते रहती है और ऐसे में जंगली पशु भी शिकार बनते हैं तो मनुष्य भी शिकार बनते हैं। और उसी की परिणति हुई कि बगहा में, जो आपको बता दें गौनाहा प्रखंड में दो लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा, क्योंकि बाघिन ने उन पर हमला कर दिया था। तो फिलहाल यही रिपोर्ट है। जैसे कोई आगे रिपोर्ट आती है हम आपसे जरूर जुड़ेंगे। फिलहाल इस video में इतना ही। video पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।